हेलो बच्चों, मैं Study Corner से आज हम दूसरी कक्षा रिमझिम पुस्तक से पाठ दस mithi sarangi पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो के माध्यम से बच्चों हम लोग शब्दार्थ देखेंगे, कहानी पढ़ेंगे, कहानी का व्याख्या भी समझेंगे, प्रश्न उत्तर भी करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चले बच्चों शब्दार्थ की ओर। शब्दार्थ शब्दार्थ में क्या क्या है उसे हम लोग समझते हैं बच्चों। सारंगी, सारंगी का अर्थ क्या होता है? वाद्य यंत्र या बाजा। सिरहाना, सिरहाना का अर्थ क्या होता है? चारपाई के सिर की तरफ। झुंझलाना, झुंझलाना का अर्थ क्या होता है? गुस्सा करना। तारीफ, तारीफ का अर्थ क्या होता है? प्रशंसा करना। मीठी, मीठी का अर्थ क्या होता है? मधुर। कला, कला का अर्थ क्या होता है? काबिलियत। दंग का अर्थ क्या होता है? हैरान। आनंद, आनंद का अर्थ क्या होता है? खुशी। चैन, चैन का अर्थ क्या होता है? आराम। उड़ेलना, उड़ेलना का अर्थ क्या होता है? उलटना। बेवकूफ, बेवकूफ का अर्थ क्या होता है? मूर्ख या नासमझ। खाक, खाक का अर्थ क्या होता है? मिट्टी या धूल। खुशामद, खुशामद का अर्थ क्या होता है? झूठी प्रशंसा या चापलूसी। चौपाल, चौपाल का अर्थ क्या होता है? गांव में वह स्थान जहां पर लोग एकत्रित होकर बातचीत व मनोरंजन करते हैं। तो यह इसके कहानी का कुछ शब्दार्थ है बच्चों, आपको इसे अच्छे से पढ़ने होंगे। चले कहानी की ओर। इस पाठ में देखते हैं बच्चों, इस पाठ में क्या है? mithi sarangi। mithi sarangi, आप इस चित्र में आप देखें, इस चित्र में आपको क्या-क्या दिख रहा है? एक अंकल हैं जो ये हाथ में कुछ लिए हुए हैं। इसे हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? इसे हम लोग सारंगी बोलते हैं। इनके पास में बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए हैं, ये देखें। और ये सारे लोगों को देखकर लग रहा है कि ये सारे बहुत खुश हैं। इनके फेस को देखें, ये सारे बहुत खुश हैं। ये क्यों खुश हैं? ये अंकल ये सारंगी बजा रहे हैं। इस सारंगी की आवाज से ये लोग बहुत खुश हैं। आप लोगों को देखने और पहचानने के लिए बच्चों मैं यहाँ कुछ चित्र लगाती हूँ जिससे आपको कुछ नॉलेज मिल सके। जैसे आप यहाँ देखें, यहाँ ये इसे सारंगी बोलते हैं। ये देखें, ये अंकल सारंगी जो हाथ में लिए हुए हैं वही ये सारंगी है। ये सारंगी में बच्चों इसमें कुछ तार जुड़े हुए रहते हैं। ये देखें तार हैं, इसी तार को हाथ से छेड़कर बजाया जाता है बच्चों। ये जो अंकल हाथ में जो छड़ी लिए हुए हैं, ये देखें इसी छड़ी को, इसी छड़ी के बारे में मैं बोल रही हूँ। ये जो छड़ी लिए हुए हैं इसी से इस तार पर घर्षण करते हैं, उसके बाद इसमें से आवाज निकलती है बच्चों। तो इसी तरह से और भी यंत्र होते हैं बच्चों। जैसे आपने देखा, इसे हम लोग क्या बोलते हैं? सारंगी।
या इसे हम लोग बोलते हैं वाद्य यंत्र। इसी तरह से और भी यंत्र होते हैं, जैसे यहाँ देखें, ये क्या है? सितार। इसे क्या हम लोग बोलते हैं? सितार बोलते हैं। इसे भी हाथ से छेड़कर बजाया जाता है बच्चों। और देखिए ये गिटार है, इसे भी हम लोग हाथ से छेड़कर बजाते हैं। और यहाँ देखें ये है इकतारा, इसे भी हम लोग हाथ से छेड़कर बजाते हैं। तो यहाँ कुछ मैं चित्र लगाई हूँ बच्चों, आप यहाँ देख सकते हैं कि इस यंत्र को हम लोग हाथ से छेड़कर बजाते हैं। इसी तरह से बच्चों और भी यंत्र होते हैं जिसे हम लोग हाथ के थाप से बजाते हैं, जैसे ढोलक, डफली, तबला, ये सारे हाथ के थाप से बजाते हैं। ये सारे भी यंत्र हैं। तो आज हम लोग mithi sarangi, mithi sarangi के बारे में आपको एक छोटी सी कहानी मैं आपको बताती हूँ बच्चों। एक गांव में एक सारंगी वाला आया। सारंगी वाला सारंगी बहुत अच्छा बजाता था। जब रात हो गई तो सारंगी वाले ने गाना बजाना शुरू कर दिया। तब गांव के बहुत सारे लोग एक जगह जमा हो गए। सारंगी वाले की बजाने की कला में इतनी मीठी आवाज निकली, इतनी मधुर आवाज निकली कि गांव वाले हैरान हो गए। सभी लोग बोलने लगे, कितनी मधुर सारंगी की आवाज है। सभी लोग सारंगी वाले को तारीफ करने लगे। उसी जगह पर भोला नाम का एक लड़का बैठा हुआ था। वो लोगों का ये सारे बातें सुन रहा था। वह मन ही मन बोलने लगा, इस सारंगी की आवाज बहुत मीठी है, लेकिन मेरा मुंह तो मीठा हुआ ही नहीं, ये सारे झूठे हैं। कुछ देर बाद उसने सोचा कि शायद सारंगी वाले के पास बैठने से मेरा मुंह मीठा हो जाएगा, इसलिए वह सारंगी वाले के पास जाकर बैठ गया। लेकिन उसके बाद भी उसका मुंह मीठा नहीं हुआ बच्चों। रात के तीन चार बजे तक सारंगी वाले ने गाना बजाना बंद कर दिया। तभी सारे लोगों ने सारंगी वाले से कहने लगे, महाराज आपकी सारंगी बहुत मधुर है, हमें बड़ा ही आनंद आया, आप दो चार दिन यहीं रुक जाइए। ये सारी बातें सुनकर भोला मन ही मन गुस्सा कर रहा था और वो सोचने लगा, ये सारे लोग तो झूठ नहीं बोल सकते हैं, सारंगी जरूर मीठी होगी, पर मुझे स्वाद क्यों नहीं आया? वह मन ही मन सोच रहा था। तब तक रात अधिक हो गई बच्चों, इस कारण लोग घर नहीं जा पाए और वहीं चौपाल में सो गए। सारंगी वाले ने भी सारंगी पर खोली चढ़ाई और उसे अपने सिरहाने पर रखकर सो गया। लेकिन भोला को आराम नहीं था। जब लोग गहरी नींद में सो गए तब भोला चुपके से उठकर सारंगी उठा लिया और ऊपर की खोल उतारकर उसे जीभ से चाटने लगा, लेकिन उसे कुछ स्वाद नहीं मिला। जब स्वाद नहीं मिला तो उसने सारंगी को खूब हिलाया और सारंगी के पास अपना मुंह ले जाकर सारंगी को अपने मुंह में उड़ेला, पर सारंगी में से एक भी मीठी बूंद नहीं निकली। वह लोगों की मूर्खता पर बहुत गुस्सा हुआ और सारंगी को गांव से बाहर दूर ले जाकर फेंक दिया।
वह लोगों की मूर्खता पर हंसता हुआ अपनी जगह पर चुपचाप जाकर सो गया। सुबह हुआ, जब सारंगी अपनी जगह पर नहीं मिली तो लोग और सारंगी वाले बहुत दुखी हुए। कुछ लोग कहने लगे, बहुत मीठी सारंगी थी, पता नहीं कौन ले गया। भोला इन सभी का बात नहीं सुन सका और गुस्से में बोला, क्या खाक मीठी थी? मैंने तो उसे अच्छी तरह से चाटा, लेकिन उसमें जरा सी मिठास नहीं थी। तुम सब झूठे हो और बाबा जी की झूठी प्रशंसा करते हो। लोगों ने पूछा, सारंगी है कहाँ? भोला ने जवाब दिया, गांव के बाहर पड़ी है। इस बात पर लोगों ने भोला की मूर्खता पर कोसने लगा। तो इस कहानी में बच्चों हम लोगों को क्या पता चला? हम लोगों को यह पता चला कि किसी यंत्र में से भी मधुर मीठी आवाज निकलती है, जैसे आप देख सकते हो। इस कहानी में मीठी आवाज सारंगी से निकली। सारे लोग इस सारंगी के बारे में मीठी सारंगी बोल रहे थे, लेकिन भोला इस सारंगी को मीठी चीज समझ लिया। तो यह इसकी एक छोटी सी कहानी थी बच्चों। इस कहानी को हम लोग पढ़ते हैं। एक गांव में एक सारंगी वाला आया। वह सारंगी बहुत अच्छी बजाता था। रात में जब उसने सारंगी बजाना शुरू किया तब गांव के बहुत से लोग इकट्ठे हो गए। सारंगी की मीठी आवाज और सारंगी वाले की बजाने की कला से गांव के लोग दंग रह गए। सब लोग कहने लगे, कैसी मीठी सारंगी है, आहा कितना आनंद आ रहा है। वही पास में बैठा हुआ भोला भी लोगों की ये बातें सुन रहा था। वह मन ही मन कहने लगा, इन लोगों की सारंगी बहुत मीठी लगी, लेकिन मेरा तो मुंह मीठा हुआ ही नहीं, ये सब झूठे हैं। थोड़ी देर बाद उसने सोचा कि शायद सारंगी वाले के पास बैठने से मुंह मीठा हो जाए, इसलिए वह सारंगी वाले के पास जाकर बैठ गया। रात के तीन चार बजे जब सारंगी वाले ने गाना बजाना बंद कर दिया, तब लोगों ने सारंगी वाले से कहा, महाराज आपकी सारंगी बहुत ही मीठी है, हमें बड़ा ही आनंद आया, दो चार दिन यहीं ठहरिए। ये बातें सुनकर भोला मन ही मन झुंझलाया और सोचने लगा, ये लोग झूठ तो नहीं बोल सकते, सारंगी मीठी जरूर है, पर मुझे ना जाने स्वाद क्यों नहीं आया। तब तक रात ज्यादा हो गई थी, इसी कारण लोग घर नहीं गए, वहीं चौपाल में सो गए। सारंगी वाले ने भी सारंगी पर खोली चढ़ाई और उसे अपने सिरहाने रखकर सो गया। पर भोला को चैन कहाँ था। जब लोग नींद में खराटे लेने लगे तब उसने चुपके से उठकर वह सारंगी उठा ली और ऊपर का खोल उतारकर उसे जीभ से चाटा। कुछ स्वाद नहीं आया। अब उसने सारंगी को खूब हिलाया, उसके छेद को मुंह के पास लगाकर मुंह में उड़ेला, पर सारंगी में से एक भी मीठी बूंद नहीं निकली। वह लोगों की बेवकूफी पर बहुत ही झुंझलाया।
अब की बार उसने सारंगी को गांव से बाहर दूर ले जाकर फेंक दिया। वह लोगों की बेवकूफी पर हंसता हुआ अपनी जगह पर आकर चुपचाप सो गया। सवेरा होने पर जब सारंगी अपनी जगह पर नहीं मिली तो सब लोग और सारंगी वाला बड़े दुखी हुए। लोग कहने लगे, बड़ी मीठी सारंगी थी, पता नहीं कौन ले गया। भोला इन बात को न सुन सका और गुस्से से बोला, क्या खाक मीठी थी? मैंने तो उसे अच्छी तरह चाटा था, उसमें जरा भी मिठास नहीं थी। तुम सब लोग झूठे हो और बाबा जी की खुशामद करते हो। लोगों ने पूछा, पर सारंगी है कहाँ? उसने कहा, गांव के बाहर पड़ी है। लोगों ने भोला की बेवकूफी पर सिर पीट लिया। इस तरह से बच्चों यह एक छोटी सी कहानी थी। आइए इसके कुछ प्रश्न उत्तर है उसे देखते हैं। खोल। सारंगी वाले ने सारंगी पर खोल चढ़ाया और अपने सिरहाने रखकर सो गया। सारंगी वाले ने अपनी सारंगी पर खोल क्यों चढ़ाया होगा? सारंगी पर धूल, मिट्टी, पानी इत्यादि से बचाने और उसकी सुरक्षा के लिए उस पर खोल चढ़ाया होगा। और किन किन चीजों पर खोल चढ़ाया जाता है? तोशक, तकिया, सोफा, हारमोनियम, गिटार, तानपुरा इत्यादि पर खोल चढ़ाया जाता है। गाओ बजाओ, सारंगी, ढोलक, इकतारा, तबला, बांसुरी, शहनाई, डफली, सितार, गिटार, हारमोनियम। ऊपर संगीत के बाजों के नाम लिखे हैं। इनमें से कुछ तार छेड़कर बजाए जाते हैं और कुछ हाथ से थाप देकर। इनके नाम सही जगह पर लिखो, तार वाले, थाप वाले, अन्य। इस खाली जगह पर बच्चों तार वाले, इस खाली जगह पर बच्चों जो तार छेड़कर बजाए जाते हैं उस बाजों का इस खाली जगह में नाम लिखने हैं बच्चों। और जो हाथ से थाप कर जो बजाए जाते हैं उन बाजों को इस खाली जगह में लिखने हैं और बाकी को इस खाली जगह में लिखने हैं बच्चों। जैसे यहाँ देखें, इस खाली जगह में देखें, इसमें से ढूंढ कर लिखने हैं तार वाले। बाजा कौन सा होगा? यहाँ देखें, सारंगी। सारंगी को तार को छेड़ कर कर बजाया जाता है, तो यहाँ इस खाली जगह पर हम लोग लिखते हैं सारंगी। देखें, इसी तरह से जो तार को छेड़ कर बजाए जाते हैं उन बाजों के इसमें नाम लिखते जाते हैं बच्चों। सितार, इसमें और देखें गिटार, गिटार को भी तार को छेड़कर बजाया जाता है, तो इसे देखकर हम लोग यहाँ लिखते हैं गिटार। फिर देखें इसमें और कौन सा होगा, इकतारा। इकतारा को भी तार को छेड़कर बजाया जाता है, तो इस खाली जगह पर क्या लिखते हैं, इकतारा। ये देखें थाप वाले, जो हाथ से थाप देकर बजाए जाते हैं, इसमें क्या लिखेंगे, ढोलक। इसमें क्या लिखेंगे, इसमें से देखें तबला, यहाँ तबला लिखते हैं।
फिर आगे हाथ से थाप देकर जैसे हाथ से बजाते हैं, फिर क्या होगा? ढोलक। या इस खाली जगह पर हम लोग ढोलक लिखते हैं। फिर हाथ से और क्या बजाते हैं? डफली। तो इस खाली जगह पर हम लोग डफली लिखते हैं। ये देखें, और अन्य और बाकी इसमें से जो बचे हुए हैं इसमें लिखते जाना है बच्चों। जैसे यहाँ क्या लिखेंगे? यहाँ लिखते हैं बांसुरी। इस खाली जगह में क्या लिखते हैं? शहनाई। आगे क्या लिखते हैं? हारमोनियम। और आगे देखते हैं बच्चों आगे क्या है। कुछ नाम बच भी गए होंगे, उन्हें अन्य के नीचे लिखो। ऊपर लिखे बाजों को जगह जगह पर बजाया जाता है। सोचकर लिखो इन जगहों पर क्या क्या बजाया जाता है। रेलगाड़ी या बस में खाली जगह। रेलगाड़ी या बस में क्या बजाया जाता है? आपने देखा होगा रेलगाड़ी में या बस में क्या बजाया जाता है? डफली और बांसुरी। घर पर किसी अवसर पर शहनाई, ढोलक। भजन कीर्तन में हारमोनियम, ढोलक। स्कूल में किसी अवसर पर सितार या गिटार। चटखारे। इस कहानी में मिठास की बात है। तुम्हें कौन कौन सी मीठी चीजें अच्छी लगती है? तो हम लोग क्या लिखेंगे बच्चों? तो हम लोग लिखते हैं बच्चों चॉकलेट, टॉफी, फल, आइसक्रीम, हलवा हमें मीठा लगता है। क्या खाने की चीजें सिर्फ मीठी ही होती है? मीठे के अलावा उनका और क्या-क्या स्वाद होता है? नहीं, खाने की चीजें सिर्फ मीठी ही नहीं होती, इनका स्वाद नमकीन, कसैला, तीखा या खट्टा भी होता है। अब नीचे लिखी खाने पीने की चीजों को स्वाद के हिसाब से लगाओ। आम, मिर्च का अचार, जलजीरा, नींबू, शहद, चीनी, नमक, दूध, आंवला, करेला, अदरक। नीचे खाली जगह दिए हुए हैं बच्चों, इसमें खाने पीने की चीजें स्वाद के अनुसार लगाने हैं बच्चों। इसमें इस डब्बे में से जो लिखा हुआ है उसे देख देख कर खाने पीने की चीजें इस खाली जगह में लिखते जाने हैं। जैसे इसमें हम लोग पहले लिखते हैं मीठे का आम, आम मीठा होता है तो इस खाली जगह में हम लोग लिखते हैं आम। फिर मीठा क्या होता है? देखें यहाँ शहद, तो इस खाली जगह में हम लोग लिखते हैं शहद। फिर क्या मीठी होती है? चीनी, इस खाली जगह पर लिखते हैं चीनी। और क्या मीठी होती है? दूध, तो इस खाली जगह में हम लोग दूध भी लिखते हैं। अब इस खाली जगह पर हम लोग जो खट्टे हैं उसे लिखते हैं। जैसे यहाँ लिखते हैं मिर्च का अचार, फिर लिखते हैं जलजीरा, ये जलजीरा लिखते हैं। फिर क्या लिखते हैं? नींबू, यहाँ नींबू लिखते हैं। और क्या लिखते हैं? नमक। इस खाली जगह पर बच्चों क्या लिखते हैं? नमक। अब यहाँ देखें, अब यहाँ क्या क्या लिखते हैं? ये देखें करेला, फिर क्या लिखते हैं? अदरक, फिर क्या लिखते हैं? आंवला। और आगे बढ़ते हैं बच्चों, तुम इन तालिका में कुछ नाम अपने मन से भी जोड़ सकते हो। नीचे लिखे शब्दों को बोलकर देखो। बांसुरी, बंसी, हस, हंस। अब नीचे दिए गए शब्दों में चंद्रबिंदु या अनुस्वार लगाओ। अब नीचे दिए गए शब्दों में आपको इस शब्द में चंद्रबिंदु और अनुस्वार लगाने हैं। देखें यहाँ, इसे हम लोग चंद्रबिंदु बोलते हैं और इसे हम लोग अनुस्वार बोलते हैं, या आप बिंदु भी कह सकते हो। तो इस शब्द में आपको चंद्रबिंदु और अनुस्वार लगाने हैं। जिस अक्षर को बोलते समय नाक और मुंह दोनों की सहायता लेनी पड़ती है, उस अक्षर में हम लोग चंद्र बिंदु लगाते हैं। जिस अक्षर को बोलते समय नाक की सहायता लेनी पड़ती है, उस अक्षर में हम लोग अनुस्वार लगाएंगे। इस शब्द में हम लोग क्या लगाएंगे? चंद्र बिंदु या अनुस्वार लगाएंगे। इस शब्द में हम लोग चंद्र बिंदु लगाते हैं। देखें, इसे हम लोग पूरा पढ़ते हैं, चांद, चांद। तो इसे पढ़ने में हम लोग को मुंह और नाक ये दोनों की मदद लेने पड़ी। आप खुद पढ़कर देखो, इसे खुद पढ़ो, चांद, चांद। तो इसमें मुंह से भी आवाज निकली और नाक से भी निकली, तो इसमें हम लोग चंद्र बिंदु लगाते हैं। अब इसके बगल में देखें, यहाँ क्या लिखा हुआ, च द न। तो इस शब्द में हम लोग क्या लगाएंगे? चंद्र बिंदु लगाएंगे या अनुस्वार लगाएंगे? अनुस्वार। जैसे देखें, इसे पढ़ेंगे हम लोग चंदन। अब अगला क्या है बच्चों, इसमें क्या लगेगा? अनुस्वार। इसे अब हम लोग पूरा पढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ? मंगलवार। तो इसे पढ़ने में नाक की मदद लेनी पड़ी। अब यहाँ देखें, इस शब्द में क्या लगेगा बच्चों? चंद्र बिंदु। इस तरह से इसे क्या पढ़ेंगे? मांगना। इसे पढ़ते समय मुंह और नाक ये दोनों की मदद लेनी पड़ी हमें। यहाँ क्या लगेगा इसमें? यहाँ अनुस्वार लगेगा। इसे पढ़ने में नाक की मदद हमें लेनी पड़ेगी। जैसे देखें, सुंदर, इस पर हम लोग चंद्र बिंदु लगाएंगे। ये देखें, इसे क्या पढ़ेंगे? सांप। इसमें क्या लगेगा? चंद्र बिंदु। ये देखें, इस तरह से चंद्र बिंदु। इसे पूरा पढ़कर देखें, झांसी, झांसी। अब यहाँ देखें, यहाँ क्या लगाएंगे? अनुस्वार। ये देखें, क्या पढ़ेंगे? झंझट। इसे पढ़ने में नाक की मदद लेनी पड़ी हमें। अब यहाँ इसमें भी हम लोग क्या लगाएंगे? अनुस्वार। इसे भी पढ़ने में हमें नाक की मदद लेनी पड़ेगी। जैसे देखें, कंकड़। यहाँ क्या लगाएंगे? चंद्र बिंदु। ये देखें, इसे पढ़ने में मुंह और नाक दोनों की मदद लेनी पड़ेगी। जैसे देखें, कांपना। फिर यहाँ क्या है? यहाँ क्या लगाएंगे? अनुस्वार। ये देखें, इसे पढ़ते हैं अंधा। अब यहाँ देखें, यहाँ क्या लगेगा? चंद्र बिंदु। ये देखें, क्या पढ़ेंगे? आंधी। इस तरह से हमने ये प्रश्न उत्तर पूरा किए बच्चों। आशा करती हूँ बच्चों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कुछ समझा पाई। मिलते हैं अगले नए वीडियो में बच्चों, धन्यवाद।